Bigg Boss के घर में कल जो इम्यूनिटी टास्क हुआ उसके असली मास्टरमाइंड आखिरकार कौन थे, munawar faruqui या फिर खानजादी? क्या खानजादी मुनव्वर के कहने से चल रही थी या खानजादी को वही करना था जो उन्होंने किया? चलिए दोस्तों बात करते हैं भाई, सोशल मीडिया पर भी इस चीज का चर्चा है। स्वागत है आप सभी का bollywood spy में, मैं हूं अदिति शर्मा। तो कल के टास्क में आपने देखा कि munawar faruqui और समर्थ जो है वो अरुण की तरफ चले गए थे और एक ईशा अरुण के साथ थी, लेकिन यहाँ पे सारा का सारा घर अरुण के अगेंस्ट और नील को सपोर्ट करने में लगा हुआ था। यहाँ पे खानजादी क्लियर कट दिखाई दे रहा था कि उसको नील को नहीं जिताना है एंड उसके लिए खानजादी ने बहुत सारी चीजें की जो उससे किसी ने करने के लिए नहीं कहा। यहाँ पे खानजादी ने चलते टास्क में रूल्स बदले, उन्होंने कहा कि मैं डिसाइड करूंगी कि सपोर्ट करने के लिए कौन आएगा कौन नहीं। तो खानजादी जो है उस हिसाब से लोग चेंज करती रही अपने हिसाब से और किसी को उसने फिलहाल आधी टाइम में तो आगे आने ही नहीं दिया। तो खानजादी ने बहुत सारे ऐसे मूव्स किए टास्क में जो बहुत ही स्मार्ट मूव्स थे और यहाँ पे मुनव्वर अपना खेल खेल रहे थे, लेकिन ऐसा नहीं था कि खानजादी मुनव्वर के कहने पर चल रही थी। वो मुनव्वर के साथ इसलिए थी क्योंकि मुनव्वर उस वक्त अरुण के साथ थे और अरुण जो है फिलहाल खानजादी और अरुण की बॉन्डिंग बहुत अच्छी है और खानजादी चाहती थी कि ये इम्यूनिटी अरुण को ही मिले और नील के साथ उनकी कभी नहीं बनी। तो फिलहाल एक किस्म से थोड़ा सा उनका पर्सनल जो रिश्ता है नील का और खानजादी का वो बिल्कुल भी ठीक नहीं है, इनकी बहुत लड़ाइयां हो चुकी है। तो खानजादी ने वो सारी चीजें मद्देनजर रखते हुए यहाँ पे अरुण को जिताया और यहाँ पे भाई बिल्कुल भी ऐसा नहीं था कि मुनव्वर खेल खेल रहे थे, यहाँ पे साफ सीधा दिखा कि एक बड़ा खेल जो है वो खानजादी ने खेला। और जैसे कि मैंने कल भी आपसे कहा था कि सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है जब बिग बॉस चुप रहे और बिग बॉस यहाँ पे इन्वॉल्व नहीं हुए, नहीं तो वो अगर खानजादी को टोक देते कि तुम रूल्स कैसे बदल सकती हो तो फिर मामला बिगड़ सकता था। आप सभी को क्या है कहना कमेंट्स में बताइए जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।